यह लड़ाई तारी छोरी की है, तारी छोरी के मान सम्मान की है।
नमस्कार, ना इधर ना उधर, सीधे मुद्दे पर नजर। और क्या है आज की खबर, आप देखना शुरू कर चुके हैं News18 आपके पुनीत के साथ। तो खबर यह है कि Congress में अब भी चल रहा है खेल। एक तरफ वोटों की गिनती तो दूसरी तरफ सीएम कौन बनेगा इसकी माथापच्ची, सब साथ साथ चल रहा है। लेकिन नतीजे जारी हों उससे पहले जो एग्जिट पोल आया वो Congress के खेमे में खुशी की लहर जरूर दौड़ा गया। अलग-अलग एजेंसियों ने एग्जिट पोल कराया और उसका लब्बोलुआब कुल मिलाकर ये रहा कि हरियाणा में Congress का वनवास खत्म होने वाला है। जनादेश बस जल्द ही जनता के सामने आ जाएगा। हरियाणा में कुल विधानसभा सीटों की अगर बात कर लें तो उनकी संख्या है 90 और हरियाणा में विधानसभा के अखाड़े में खड़ी अहम पार्टियां हैं BJP, Congress, इनेलो, जेजेपी और आम आदमी पार्टी भी, जिसने अपना पूरा जोर यहां पर प्रचार में दिखाया। कुल 1000 से ज्यादा उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला जनता कर चुकी है और उसका नतीजा आने में बस कुछ देर का ही इंतजार करना है। लेकिन पहले ये आंकड़े देख लीजिए, एग्जिट पोल क्या बता रहा है। पोल ऑफ पोल्स की अगर बात कर लें तो हरियाणा में Congress की सरकार को बहुमत मिल सकता है, Congress को बहुमत मिल सकता है और Congress सरकार बना सकती है, जबकि दो बार से सत्ता में मौजूद BJP बहुमत से बहुत दूर दिखाई देती है। कई एग्जिट पोल्स को अगर कैलकुलेट किया जाए तो पोल ऑफ पोल्स आता है और वो ये बता रहा है कि हरियाणा में अब क्लियर मेजोरिटी में आ रही है Congress. 90 में से 56 सीटों पर Congress काबिज होती दिख रही है, जबकि सत्ताधारी BJP की सिर्फ 27 सीटें मिलती दिख रही हैं। अन्य की जो बात थी वो चुनाव के बाद किंग मेकर जो थे पिछली बार, उस कैटेगरी में सिर्फ 7 सीटें जाती नजर आती हैं। और ऐसे में पंजाब और दिल्ली दोनों राज्यों से लगे हरियाणा में क्या आम आदमी पार्टी खाता भी नहीं खोल पाएगी? कुछ वक्त में ही नतीजे इस पर सबसे पर्दा उठा देने वाले। नतीजे सबसे पहले आपको हम दिखाएंगे, लेकिन इससे पहले यह भी जानिए कि बीते दो विधानसभा चुनाव में पॉलिटिकल पार्टीज का प्रदर्शन कैसा था। यह तो आप जानते ही हैं कि दोनों बार BJP ने सरकार बनाई, लेकिन साल 2014 में BJP ने 47 सीट हासिल की थी, 33% से ज्यादा वोट के साथ उसका वोट शेयर था, जबकि Congress को सिर्फ और सिर्फ 15 सीट पर जीत मिल पाई थी और वोट शेयर उसके पास था केवल 20% के आसपास। इनेलो को इस बार दूसरे नंबर पर रहते हुए 16 सीटें पर जीत हासिल हुई थी और उसके पास था 24% से ज्यादा वोट शेयर। 2019 की अगर बात कर लें तो BJP को 40 सीट यहां पर मिली, जबकि Congress को 31 सीट मिली, यानी कि पूर्ण बहुमत किसी के पास भी नहीं था। लेकिन 10 सीटों पर जीतने वाली जेजेपी के साथ मिलकर BJP ने सरकार बना ली। वैसे इस बार के चुनाव की अगर बात करें तो हरियाणा की 90 में से 20 सीटें ऐसी हैं जहां पर Congress और BJP के बागी मैदान में उतरे हुए हैं। और ये क्या खेल दिखाएंगे, ये बड़ा दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि नतीजे बस आने वाले हैं।
तो क्या बागी खेल बिगाड़ चुके हैं? और अगर ऐसा है तो किसका खेल बिगाड़ा है? क्या Congress के लिए नतीजों पर असर हो जाएगा या फिर BJP पर बागी भारी पड़कर उसका खेल बिगाड़ेंगे? बहुत जल्दी साफ हो रहा है। वैसे अगर मुद्दों की बात करें तो Congress ने यहां पर दो मुद्दों को हवा देने की खूब कोशिश की। पहला, तीन कृषि कानून जिसे काला कानून बता दिया गया। वैसे केंद्र सरकार इन्हें पहले ही वापस ले चुकी है, लेकिन इन कानूनों को वापस लेने के बाद भी किसानों ने दिल्ली जाने के लिए जो हुंकार भरी थी उसमें ज्यादातर किसान तो इसी क्षेत्र से आते हैं। हालांकि BJP की तरफ से बार बार यह दावा किया गया कि मुद्दा यहां पर काम नहीं करने वाला और Congress लोगों में भ्रम फैलाने की कोशिश कर रही है। दूसरी तरफ इस चुनाव में Congress का एक बड़ा दांव vinesh phogat को लेकर देखने को मिला। ओलंपिक खेलों में गोल्ड मेडल की रेस में बिल्कुल करीब से चूक जाने वाली vinesh phogat को Congress ने हरियाणा के जींद जिले की जुलाना सीट से न केवल टिकट दिया बल्कि चुनाव प्रचार में भी उनका खूब इस्तेमाल किया ताकि इसका असर पड़ पाए। vinesh phogat दरअसल वही है जिन्होंने साथियों के साथ मिलकर भाजपा सांसद बृजभूषण शरण सिंह पर यौन उत्पीड़न के आरोप लगाए थे और उनके खिलाफ सड़क पर विरोध प्रदर्शन और क्या कुछ हुआ था आपने भी देखा। और यही वजह है कि आज विनेश को सत्ता विरोधी नायिका के रूप में पेश किया गया। सबसे दिलचस्प यह भी रहा कि vinesh phogat एक महिला हैं और उन्हें ऐसे राज्य में सबसे आगे रखा गया जहां पर पुरुष हमेशा पहले पायदान पर रहते हैं, हरियाणा में। और अगर आंकड़ों को ही देखें तो 1966 से लेकर आज तक केवल सत्तासी महिला विधायक यहां से चुनी गई हैं और Congress ने बीते 15 सालों में वो सीट भी नहीं जीती जहां से विनेश को मैदान में उतारा गया। और ऐसे में Congress को खूब सारी उम्मीदें हैं vinesh phogat से, केवल इस सीट के लिहाज से नहीं बल्कि पूरे हरियाणा के लिहाज से भी। हालांकि हरियाणा में Congress को यह भी डर है कि सेंधमारी ना हो जाए। उधर BJP ने भी कई मुद्दे भुनाने की कोशिश की, जैसे कि Congress में फूट है, Congress में कौन सीएम बनना चाहता है इसको लेकर एक राय नहीं है। kumari selja को का मुद्दा भी Congress की तरफ से, BJP की तरफ से उठाया गया। लेकिन हरियाणा में Congress को यह डर सता रहा है कि सेंधमारी ना हो जाए और इसके लिए हाईकमान पहले एक्टिव है। केसी वेणुगोपाल और अजय माकन इसकी जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। लेकिन जैसे ही ये खबर सामने आई कि एग्जिट पोल में Congress के पास बहुमत आ सकता है, उसके बाद तो Congress में नेताजी एक्टिव भी होते नजर आए। Congress के वो नेता प्रोएक्टिव हो गए जो कि सीएम पद की रेस में दौड़ रहे हैं, फिर चाहे वो bhupinder singh hooda हो, रणदीप सुरजेवाला हो या फिर kumari selja. दो बार मुख्यमंत्री रह चुके भूपेंद्र हुड्डा रविवार रात ही रोहतक के रोहतक से दिल्ली के लिए रवाना हो चुके थे। और खबर तो ये लगातार आ रही है कि उनसे मुलाकात करने के लिए कांग्रेसियों की लाइन भी लग गई है। और जैसे ही वोटिंग खत्म हुई थी, kumari selja भी राजस्थान के सालासर धाम पहुंच गई थी, वहां पर भी आशीर्वाद उन्होंने लिया। इधर तीसरे दावेदार के रूप में रणदीप सुरजेवाला भी हैं।
जो वैसे तो राज्यसभा के सांसद हैं, लेकिन उन्होंने एग्जिट पोल आने के बाद उत्तराखंड में केदारनाथ धाम में माथा भी टेक लिया। इन तीन चेहरों के अलावा Congress में भूपेंद्र हुड्डा के सांसद बेटे दीपेंद्र हुड्डा का भी नाम सीएम को लेकर चर्चा में है। इधर Congress ने यह तय किया है कि नतीजे जैसे ही आएंगे रणनीतिक फैसला लेने में कहीं देरी ना हो, इस लिहाज से मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी दोनों ही दिल्ली में डटे रहेंगे। अब देखिए ताकत की अब बात कर लेते हैं। अगर Congress की अगर बात की जाए या BJP की बात की जाए तो किसमें कितना दम है, किस किस की चर्चा हो रही है और किसको सीएम बनाया जाएगा, इसको लेकर तमाम चर्चाएं हो रही हैं। लेकिन आपको अब बता देते हैं कि Congress का जो पोल ऑफ पोल्स आया है उसमें तो Congress को बहुमत मिलता दिखाई दे रहा है। हालांकि नतीजे बस कुछ ही देर में आने वाले हैं, लेकिन उसके पहले आप ये समझ लीजिए कि भूपेंद्र हुड्डा जो Congress के दावेदार माने जा रहे हैं, भूपेंद्र हुड्डा, kumari selja और रणदीप सुरजेवाला, इसके अलावा दीपेंद्र हुड्डा, इनकी ताकत के बारे, बारे में बात कर लेते हैं कि किसमें कितना दम है। तो भूपेंद्र हुड्डा दरअसल दो बार सीएम रह चुके हैं और इस लिहाज से इसके अलावा 90 सीटों पर 72 जो टिकट बांटे गए थे भूपेंद्र हुड्डा के करीबियों को टिकट बांटे गए थे, तो ये भी एक हो सकता है, ये एक फैक्टर काम करेगा क्या। इसके अलावा वो जाट कम्युनिटी से आते हैं और इनकी अगर जनसंख्या, हरियाणा की जनसंख्या की बात की जाए तो 22% इनकी हिस्सेदारी होती है यहाँ पर। तो एक पक्ष इनका भूपेंद्र हुड्डा का जो है वो यहाँ पर नजर आता है। लेकिन दूसरी तरफ kumari selja की अगर बात कर ली जाए, महिला हैं, हालांकि हरियाणा वो स्टेट है जहां पर पुरुषों को आगे रखा जाता है, लेकिन kumari selja की बात कर लें तो वो सैलजा सिरसा से सांसद हैं। वो चाहती थी कि उनको भी टिकट मिल जाए, लेकिन उनको टिकट नहीं दिया गया पार्टी के द्वारा। ज़्यादा समर्थकों के लिए टिकट मांग भी रही थी और उनको ये भी नहीं मिल पाया। केवल 5 सीटों पर ही वो अपने समर्थकों को टिकट दिलाने में कामयाब हो पाई थी। दलित चेहरा ज़रूर है और अगर यहाँ पर ये चीज़ें चलती हैं तो हो सकता है कि kumari selja को मौका दिया जाए, क्योंकि इसके पहले चरणजीत सिंह चन्नी के रूप में हमने देखा है कि पंजाब में Congress ने ये जो एक प्रकार से एक्सपेरिमेंट है वो किया था। तो एक बात तो ये, हरियाणा की जनसंख्या में अगर हिस्सेदारी की बात कर लें तो दलित समुदाय से आती हैं और इसकी हिस्सेदारी है 20%। तो एक पार्ट तो ये हो गया। इसके अलावा एक नाम और है रणदीप सुरजेवाला, वो भी जाट कम्युनिटी से ही आते हैं और विधानसभा चुनाव लड़ने की मंजूरी उन्हें भी नहीं दी गई, राज्यसभा से सांसद हैं। उनके बेटे को ज़रूर टिकट दे दिया गया, कैथल से उनके बेटे को टिकट दे दिया गया और वो भी सीएम का दावा कर रहे हैं और माना यह जाता है कि राहुल और सोनिया दोनों के करीबी हैं, तो हो सकता है कि शायद उनकी चाबी खुल जाए। लेकिन एक चीज़ और है, दीपेंद्र हुड्डा, अगर इन तीन नामों पर बहुत कलह बढ़ती है तो हो सकता है कि चौथे नाम के तौर पर दीपेंद्र हुड्डा, जो कि भूपेंद्र हुड्डा के बेटे हैं, उनके उनका नंबर आ सकता है, क्योंकि वो भी जाट कम्युनिटी से आते हैं। राहुल गांधी की गुड बुक में भी वो शामिल हैं और चुनाव प्रचार के दौरान भी वो ग्राउंड पर बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आए थे। इसके अलावा अगर रणदीप सुरजेवाला की हम बात करें तो राहुल और सोनिया के करीबी माने जाते हैं। लेकिन देखिए, एक फैक्टर और है, अगर ये सब तो Congress तैयारी कर रही है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि नतीजे कुछ देर में आएंगे और उसके बाद बिल्कुल साफ हो जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि किसके खाते में कितनी सीटें। और ऐसे में अगर BJP बाजी मार ले जाती है तो BJP ने तो साफ कर दिया है कि हमारा सीएम बदलेगा नहीं, nayab singh saini ही बागडोर संभालेंगे और nayab singh saini को ही हम सीएम बनाएंगे। और ओबीसी वर्ग से आते हैं nayab singh saini, और अगर उन, उनके वोट बैंक की बात कर ली जाए तो हरियाणा में 21% के आसपास वोट बैंक जो है वो ओबीसी का है। तो ये एक पार्ट बड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है। लेकिन इसके बाद अगर कुछ आंकड़े क्लियर मेजॉरिटी के नहीं आए तो हो सकता है कि BJP इसके लिए पहले से तैयार है। ये nayab singh saini कह चुके हैं कि हमने पूरी तैयारी कर रखी है, क्या करना है, कैसे करना है, कहाँ करना है, इसके लिए हम पूरी तरह से तैयार हैं। तो बस नतीजे आने में देर नहीं है, तो इंतज़ार नतीजों का कीजिए, उसके बाद सब कुछ साफ हो जाएगा कि हरियाणा में किसकी सरकार बनने जा रही है। धन्यवाद।